बहुत समय पहले की बात है, एक खूबसूरत जंगल में शेर और सियार रहते थे।
बैठे बैठे भूख लग गई है, जाता हूँ जंगल में गुफा से बाहर निकलकर अपने भोजन के लिए कोई शिकार ढूंढता हूँ। चलता हूँ अब बाहर।
शेर अपनी शिकार के लिए गुफा से बाहर निकल जाता है। शेर भूख के मारे छटपटा रहा था और अब इधर-उधर अपना शिकार ढूंढ रहा था जिससे उसकी पेट भर जाए। तभी उसे एक खरगोश दिखाई दिया। शेर उसका पीछा करने लगा और खरगोश अपनी जान बचाकर तेजी से भागने लगा। शेर खरगोश को धर दबोचा और अपनी भूख मिटाई।
फिर शेर।
दहाड़े मारने लगा। फिर शेर बोलता है, मेरा पेट तो भर गया है, गुफा में जाकर आराम किया जाए। और वही शेर की गुफा के बाहर सियार और उसका परिवार खड़े होकर मन ही मन में सोच रहे हैं कि आज का ठिकाना मिल। शेर को अपनी गुफे में किसी और के होने का आभास हुआ। चलो अंदर चले। शेर को गुफा की ओर आता देख सियार और उसका परिवार घबरा गया। तभी सियार अपनी पत्नी को बोला, भाग्यवान, बच्चों को रुला दो। तभी सियार की पत्नी ने अपने बच्चों को चींटी काटकर रुला दिया। उसके बाद सियार बोलता है
अरे भाग्यवान, बच्चे क्यों रो रहे हैं?
बच्चों को भूख लगी है, इसके लिए रो रहे हैं।
तो उन्हें कुछ खिला पिला दो।
उन्हें कच्चा शेर का ताज़ा मांस चाहिए।
और डर से घबराने लगा। सोच रहा है कि सियार की बातें सुनकर शेर डर गया। यह सुनते ही शेर भाग खड़ा हुआ। मेरे से विशाल ऐसा कौन सा जानवर है जो मेरा ही मांस खाना चाहता है। हाय फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।